बरतपुर गेट के समीफ गिया मंडी बने दिर्ग विश्नु मंदिर में दोदिपसी ये पार्टोटसभ कारिकरम का विजिन किया गया इसके अंतर्गत मंदि प्रांगाड में विभिन प्रिकार के कारिक्रम किये गए जिसमें विश्नु भगवान का महपशिय किया गया बेदी विदान के साथ ये पूजा अर्चना की गई सुक्रबार की शाम बब्वी पूल बंगले का भी आईवन किया गया था बजन संद्या का कारिक्रम किया गया इसके अंतरगत दरजनों की संख्या में शुर्दालों ने बढ़ चड़कर भाग लिया तो वहीं संत्र समागम भी हुआ जिसमें संत्र लोगों ने अपने प्रवचन कहें बजन संद्या का था गया था तो वहीं मंदर प्रागण में भवी तरीके से फूल बंगला सजाए गया जिसमें देश विदिश्ति फूल मंगाए गया और बंगला था प्रणगी लाइटों से मंदिर को दुलेंगी तरफ सजाय गया तो वहीं हिंदी नबबर्श के उपलक्ष में हिंदी कलेंडर का वेमोचन किया गया इस कारिक्रम के बारे में जानकर देते हुए मंदिर के सेवायत एउंटरिष्ट के अध्यक्ष बिजिन नागर ने बताया कि अर्चाल की महती इस बार भी मंदिर प्रांगन में पार्टो सब का आयोजन किया गया है इस कारिक्रम में शविष्ट दालों ने बढ़ चड़कर भाग लिया है इस दो दिवचे कारिक्रम में विविन तरफ के कारिक्रम भी आयोजन किये गई आज लिए आज गया है है हम अपने बगभाण का पाटो सब पर मना रहे हैं इस पर बगभाण का भब फूल बंगला साया गया है कल से ये मनुरत चला है गत्मतियों से कल हमारे याँ आटो जागी होगी थी आज प्राते काल हमारे याँ अफशेख हुआ अदो दही सहर किरस्पे जो है इस समय ठाकुर जी का फूल बंगला बना है सबी संत गणामाने वक्तियों का आगमन और संतों की माने याँ भक्तों को सुननों के मिली भगवान सिरी तीरकी पिशनुची के वारे में सुनने की का अफसर याँ के भक्तों को प्राप्त हुआ मैं आपके नियो नुच के मात्यम से और नवी नुच के मात्यम से अरोग्य प्लस मल्टी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आरोग्य प्लस में अब हर प्रकार के मरीजों का इलाज संभव अब मतोरा से मरीजों को बाहर जाने की नहीं है जरूरत अत्याधिक आधुनिक सुवधाओं से युक्त आरोग्य प्लस हॉस्पिटल यहां बहतरीन आरोग्य प्लस हॉस्पिटल में सीरियस और क्रिटिकल मरीज जैसे हेड इंजरी, स्ट्रोक, पराराइसिस, एपिलेप्सी, और्थोपटेक इंजरी, अब्डॉमनल इंजरी, मेडिसिन के मरीजों का इलाज किया जाता है आपकी बहतर स्वास्त के लिए सदेव ततपर आरोग्य प्लस सूपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल जैन 84 मंदिर के समीब गोवर्धन चुराहा मतुरा इसको यहां बहुत बड़ी प्रक्रमा लगे हुगी, भक्तों से आगए है कि वो पूर्ण मासीव को यहां प्रक्रमा देने के लिए है मत्रापुरी के 37 चेत्र में बिराजमान भग्वान सी धिर्विष्णू मंदिर के आतपाटोत सब का भव्य आयोजन निहां किया जा रहा है उसी के करम में आज यहां फूल बंगला प्राता काल से ही पंचामित रिष्णान ठाकुर जी का अभिशेख और स्रंगार के भव्य दर्शन और उसके बाद में आज फूल बंगला के दर्शन और उसी के साथ में संत समागम, संतों के प्रवचन, संतों का आशिरवाद, परम पूज्य सर्दे आदित्यानंदी महराज, परमादर्णिय स्री स्रमन कुमार जी, जो संस्कित भारती का पूरे प्रदेश का कारिए देखते हैं, ऐसे प्रचारक और सभी यहां पर महानभावों ने हम सभी का मारदर्शन की किया, आज भहुती आनंद और उत्सव का दिन है द्वादर्शी का दिन प्रतिवर्श के दिन चे बैशाक मास की द्वादर्शी को प्रतिवर्श यहां पर पाट उत्सव मनाया जाता है, उसी करम में यहां पाट उत्सव का आयोजन, अब यहां भजन संद्या का कारिकरम, सांस्कृतिक कारिकरम यहां सभी यहां पर चलते सुक्तों स्री सुक्तों के साथ में थाकुर जी का यहां पर विश्नु विशत केसा थारमिक वरनमा में यहांग छार और sontra नाम का पहत भी आपनी जोर यहांगा कि दिन बहर धार्मिक कि अनुस्थान कि साथ में आज का इस प्रांग जब धीरवुष्नु मनिल का प्रांगण एक भाव्यो धार्मिक बाता प्रणम में आज गुंजाएमान होता दिखाई दे रहा है चारों और भक्तों की धूम बची हुई है सभी ने यहां भगवान दीर विश्णू के दर्सन किये हैं सभी ने पुनिलाप्त किया है आज के दिन मैं इसी अवसर पर आपके माद्यम से समस्त ब्रजवाशियों को भगवान दीर विश्णू का आशिरवाद परदान करते हुए सभी से मंगल की कामना करता हूँ सभी से ब्रजवाशियों से या दिन हमारा लिए सुम हो और या वर्स हमारा लिए सुम हो यही सभी कामना करते हुए भगवान दीर विश के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ ही बेल आइकन को दबाईए नियो नियूस की खबरें सबसे पहले देखने के लिए